गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स, आज मैं आपके सामने कुछ ईडियम्स लेकर आया हूँ जो कि आपके लिए ट्वेल्थ क्लास के लिए और कंपटीशन क्लास के लिए, दोनों क्लासों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन है a snake in the grass, a snake in the grass. A snake in the grass का मतलब होता है, स्नेक का मतलब सांप और ग्रास मतलब घास में। घास में जब सांप छिपा हो तो हमें दिखेगा नहीं दिखेगा, वो अचानक से बाहर करेगा, तो एक वो छिपे हुए शत्रु की तरह वार करेगा। तो आप इसको याद कर सकते हैं a hidden enemy, a hidden enemy एक छिपा हुआ दुश्मन, या आप इसको कह सकते हैं आस्तीन का सांप, या क्या कह सकते हैं आस्तीन का सांप। ठीक है, तो ये आपका हो गया। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है आपका, नेक्स्ट है आपका take away one's breath, take away one's breath. Take away one's breath का मतलब होता है सरप्राइज हो जाना, आश्चर्यचकित हो जाना, है ना, सांस ले लेना, सांस खींच लेना, मतलब सांस खींच लेना का, ब्रीथ का मतलब समझ रहे हो, सांस खींच लेना। तो सांस खींच लेना बहुत ही ज़्यादा सरप्राइज हो जाना, हो जाना है या बहुत ही ज़्यादा वंडर हो जाना, क्या हो जाना, वंडर हो जाना। ठीक है, तो ये आपका सेकंड वाला हो गया। थर्ड वाला देखते हैं, टेक टू टास्क, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक सेकेंड, हम्म, चलिए अगला क्वेश्चन है <clears throat> take to task. Take to task का मतलब होता है रिव्यू करना, डांटना, फटकारना, है ना, किसी को चाइड करना, किसी को क्या करना, चाइड करना। तो आप इसके सिनोनिम लिखना चाहो तो लिख सकते हो। एक तो रिव्यू हो गया, रिव्यू का मतलब डांटना, एक आपका चाइड हो जाएगा, चाइड का मतलब भी क्या हो जाएगा, डांटना। एक आपका स्कोल्ड हो जाएगा, स्कोल्ड का मतलब भी क्या होता है, डांटना। एक आपका रिप्रीमेंड हो जाएगा, रिप्रीमेंड, रिप्रीमेंड का मतलब भी डांटना। ठीक है, तो ये आपके इसके सिनोनिम हो जाएंगे, किसके, रिब्यूक के। तो टेक टू टास्क का मतलब याद रखना है चाइड करना, डांटना, फटकारना या स्कोल्ड करना। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है laugh in one's sleeve, laugh in one's sleeve. Sleeves का मतलब होता है आस्तीन, स्लीव का मतलब होता है आस्तीन, आस्तीन में हंसना, आस्तीन में हंसना। थोड़ा सा मैं आपको रिलेट करके बताता जा रहा हूँ कि आस्तीन में हंसना यानी मुंह को दबा के आस्तीन की तरफ हंसना। तो आस्तीन में हंसने का मतलब हो जाएगा मुंह छिपाकर हंसना, मुंह छिपाकर हंसना या चुपके से हंसना। तो इसका आंसर हो जाएगा टू लाफ सीक्रेटली। क्या हो जाएगा, टू लाफ सीक्रेटली। फाइव वाला क्वेश्चन देखो, blow one's own trumpet. Trumpet का मतलब होता है नगाड़ा, ब्लो का मतलब बजाना, अपना ही नगाड़ा बजाना यानी अपनी ही बात को कहना, अपना ही राग अलापना, किसी और की नहीं सुनना, है ना। जैसे बहुत से लोग होते हैं ना, अपनी अपनी कहते रहते हैं, दूसरों की सुनते नहीं है, तो उस, उसको कहते हैं blow one's own trumpet, blow one's own trumpet यानी टू प्रेज वन सेल्फ, अपने आप की तारीफ करना, अपने आप की तारीफ करना या अपने आप की सेकी भगाना। इसको आप टू बोस्ट भी कह सकते हैं, बी ओ एस टी, है ना। बोस्ट का मतलब भी सेकी मारना होता है, अपने आप की खुद की सेकी मारना या सेकी भगाना। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखो।
अगला क्वेश्चन है, एक सेकंड, अगला क्वेश्चन है cut, cut a Gordian knot, cut a Gordian knot. Knot का मतलब क्या होता है? नॉट का मतलब होता है गांठ, और कट का मतलब काटना, गांठ को काटना, गांठ मतलब बाधा, बाधा मतलब प्रॉब्लम, बाधा मतलब प्रॉब्लम। तो प्रॉब्लम को काटना यानी प्रॉब्लम को क्या करना, शॉर्ट आउट करना। शॉर्ट आउट मतलब प्रॉब्लम का समाधान करना, मुसीबत का या समस्या का समाधान करना, क्या कहलाता है? Cut a Gordian knot, cut a Gordian knot. इसका मतलब क्या हो गया? किसी भी मुसीबत का समाधान करना या किसी भी समस्या का समाधान करना, ठीक है। अगला है donkey's year, donkey's year, donkey's year का मतलब होता है अ लॉन्ग टाइम। ये भी नहीं है यहाँ पर, इसको काट देना, इसको काट दो, वी नहीं है यहाँ पर। डंकीज ईयर का मतलब होता है लॉन्ग टाइम, लंबा समय, लंबा समय, या आप कह सकते हैं a long period, a long period, a long period, ठीक है। तो ये भी आपका हो जाएगा। चलिए अगला देखते हैं। अगला क्वेश्चन है once in blue moon, once in blue moon, once in blue moon का मतलब क्या होता है कि वेरी सेल्डम, वेरी सेल्डम यानी कभी कभार होने वाला, कभी कभार दिखने वाला, है ना। जैसे बहुत से बोलते हैं ना ईद का चाँद होना, तो बहुत कम दिख, कोई व्यक्ति बहुत कम दिखता हो, ना के बराबर दिखता हो, तो उसको हम क्या कहें, क्या कह देंगे? Once in a blue moon, यानी वेरी सेल्डम, बहुत कभी कभार दिखने वाला, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है नाइन वाला, टर्न अ डीफ ईयर। ये ईयर नहीं है, यहाँ पर ईयर नहीं है, ये आपका ईयर है ना, ईयर मतलब कान, डीफ मतलब बहरे, बहरे कानों को कर लेना, बहरे कानों को कर लेना मतलब किसी की बात को अनसुना कर देना, अवॉइड कर देना, इग्नोर कर देना। तो इसका आंसर क्या बन जाएगा? इग्नोर समवन, इग्नोर समवन, किसी को इग्नोर कर देना, किसी की बात को क्या कर देना, अनसुनी कर देना, अनसुनी करना, ठीक है। क्या कहलाएगा? Turn a deaf ear, turn a deaf ear. चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है टेन वाला, true to one salt, true to one salt. Salt का मतलब क्या सबको पता है, साल्ट का मतलब होता है नमक, नमक के प्रति सच्चा, यानी कहते हैं ना बहुत से लोग कि मैंने तेरा नमक खाया है, मतलब मैं तेरे प्रति लॉयल हूँ। कैसा पर्सन हूँ? लॉयल पर्सन हूँ, वफादार हूँ। कैसा हूँ? वफादार, फेथफुल भी आप बोल सकते हैं, फेथफुल, ठीक है, क्लियर। तो ट्रू टू वन साल्ट का मतलब हो जाएगा अ लॉयल पर्सन या अ फेथफुल पर्सन, क्लियर। चलिए अगले क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है a man of mark. A man of mark का मतलब होता है अ रेनाउंड पर्सन, और रेनाउंड पर्सन, रेनाउंड का मतलब समझ लो, रेनाउंड का मतलब होता है फेमस, रेनाउंड का मतलब क्या होता है? फेमस। तो मैन ऑफ मार्क का मतलब क्या हो जाएगा? फेमस पर्सन, ठीक है, फेमस पर्सन। अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन है to get the sack. Sack का मतलब होता है बोरा, और गेट का मतलब आप बांधना कह सकते हैं, रिलेटिव तो करना है, तो बोरा बाँध लेना, यानी कहीं आप काम करते हैं और वहाँ से अपनी बोरिया बिस्तर को बाँध लेना, मतलब वहाँ से निकाल दिए जाना। तो इसका आंसर हो जाएगा टू टेल समवन या to tell somebody to leave a job, किसी को लीव मतलब जॉब से निकाल देना, किसी को जॉब से निकाल देना क्या कहलाएगा, to get the sack. Clear. चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है very important, hand pegged. Hand pegged का मतलब होता है one who is completely under the control of one's wife, यानी एक ऐसा व्यक्ति जो कि अपनी वाइफ के कंट्रोल में रहता हो, वाइफ के किसमें रहता हो, कंट्रोल में रहता हो, वो क्या कहलाता है, वो कहलाता है आपका जोरू का गुलाम। क्या कहलाता है, जोरू का गुलाम। हिंदी में क्या कहते हैं, जोरू का गुलाम, ठीक है। और English में कहते हैं हैंड पैक्ड। क्या कहते हैं, हैंड पैक्ड, ठीक है, याद रहेगा ना। चलिए अगला क्वेश्चन है a Herculean task. A Herculean task, a Herculean task का मतलब होता है एक बहुत ही ज़्यादा हार्ड वर्क, बहुत ही ज़्यादा hard work to do, to do यानी किसी काम को, किसी काम को किया जाना, मतलब किसी कठिन काम को किया जाना कहलाता है क्या, अ हर्कुलन टास्क। तो अ डिफिकल्ट टास्क हो जाएगा इसका, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, null and void. Null and void, null and void का मतलब होता है not, not effective, प्रभावहीन, प्रभावहीन मतलब जिसका कोई भी प्रभाव ना पड़े उस, उस चीज़ को क्या कहेंगे, नल एंड वर्ड, ठीक है। इनको आप नोट कर सकते हैं डायरी में या किसी नोटबुक में, ठीक है। सिक्सटीन वाला क्वेश्चन है on the red. On the red का मतलब होता है इन डेप्ट। इन डेप्ट का मतलब होता है कर्ज में होना। क्या होना, कर्ज में होना। इन डेप्ट का मतलब क्या होता है, कर्ज में होना। तो ऑन the red का मतलब क्या हो जाएगा आपका, कर्ज में होना, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है all Greek and Latin. On Greek and Latin. Greek एक लैंग्वेज होती है, लैटिन भी एक लैंग्वेज होती है जो कि बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट होती है ना, इंडियन पर्सन तो उसको नहीं समझ सकता है। तो ग्रीक भाषा भी कठिन होती है, लैटिन भाषा भी कठिन होती है। तो इससे आप रिलेट, रिलेट कर सकते हैं कि difficult to understand, difficult to understand यानी समझने में कठिन। कोई भी चीज़ है ना, उसके लिए अगर हमने लिख दिया कि ऑल ग्रीक एंड लैटिन, तो इसके मतलब है कि वो चीज़ समझने में कैसी है, डिफिकल्ट है, कठिन है। क्लियर। चलिए अगला क्वेश्चन है hanky panky. Hanky panky, hanky panky का मतलब होता है ट्रिकरी, दगाबाजी, दगाबाजी। हैंकी पैंकी का मतलब क्या होता है, धोखाधड़ी कह सकते हैं आप, दगाबाजी कह सकते हैं। या एक और शब्द होता है हैंकी पैंकी के लिए, मैं आपको बता देता हूँ, हेरा फेरी। हेरा फेरी, ये तो फिल्म मूवी भी आपने देखी होगी हेरा फेरी, है ना। तो हेरा फेरी भी हैंकी पैली पैंकी ही कहलाता है। हैंकी पैंकी का मतलब हेरा फेरी, ट्रिकरी, दगाबाजी, धोखाबाजी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन है बाई हुक और by crook, by hook और by crook. By hook और बाई क्रुक का मतलब होता है आ, किसी भी तरीके से किसी काम को करना, चाहे वो उचित हो और चाहे वो अनुचित हो। जैसे मैंने कह दिया कि आपको इस काम को करना पड़ेगा बाई हुक और बाई क्रुक। बाई हुक और बाई क्रुक का मतलब होता है किसी भी कंडीशन में, किसी भी कंडीशन में। तो आप ऐसे लिख सकते हैं at any condition, at any condition, किसी भी कंडीशन में, है ना, चाहे उचित तरीके से करो चाहे अनुचित तरीके से करो, but you have to do it. Okay, twenty वाला क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन और देख लेते हैं। Bury the hatchet, bury the hatchet, इसको आप ऐसे रिलेट कर सकते हैं कि हैचेट का मान लो, हैचेट का मतलब मान लो कुल्हाड़ी, कुल्हाड़ी को क्या कर देना, बरी कर देना, कुल्हाड़ी को दफन कर देना। जैसे आप किसी को मारने के लिए जा रहे हो कुल्हाड़ी से और आप उसको कुल्हाड़ी को फिर रख दो या दबा दो या बंद कर दो, तो आपने क्या कर दी, अब उसके प्रति अपनी शत्रुता को बुला दिया। तो इसका मतलब हो जाएगा स्टॉप क्वारलिंग, लड़ना झगड़ना बंद कर देना। या आप इसका लिख सकते हैं to forget the, to forget the enmity, शत्रुता को भुला देना, शत्रुता को भुला देना या झगड़े को ख़त्म कर देना। क्लियर? तो I hope आपको ये सारे के सारे क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आज के लिए केवल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।